नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम में। मैं हूँ कवीन सचान। केंद्र में मोदी सरकार के चार साल पूरे हो चुके हैं और इस मौके पर हम बातचीत करेंगे आज केंद्रीय मंत्री Narendra Singh Tomar जी से, जिनके पास है बहुत ही अहम मंत्रालय और उस लिहाज से पंचायती राज, जो कि देश के विकास की रीढ़ मानी जाती है, ग्रामीण विकास और खनन। बहुत स्वागत सर आपका।
बहुत धन्यवाद।
आ, सर, जिस तरीके से शुरुआत में अगर ग्रामीण विकास से करना चाहूँ और पिछले चार साल का अंतराल केंद्र में आपकी सरकार आने के बाद कहाँ से शुरुआत हुई थी और आज जो सफ़र है वो कहाँ तक पहुँचा है आपका?
प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार को चार वर्ष पूरे हो गए। प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2014 में जब सरकार संभाली थी तो उनके सामने अनेक चुनौतियाँ थीं। हम सब जानते हैं कि हमारा देश गाँव प्रधान देश है। गाँव का विकास से ही देश का विकास होने वाला है। गाँव आगे बढ़ेगा तो देश आगे बढ़ेगा। और मुझे ये कहते हुए प्रसन्नता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपनी सरकार के समय सर्वाधिक ध्यान गाँव के विकास और कृषि के विकास पर दिया है। पिछला जो बजट 24 लाख करोड़ का आया है, 24 लाख में से 14 लाख करोड़ रुपया ग्रामीण विकास और कृषि पर ही खर्च होने वाला है। आज़ादी के बाद मैं समझता हूँ कि ये पहला बजट होगा जिसका मुँह एक तौर से ग्रामीण क्षेत्र और कृषि के विकास की ओर है। ग्रामीण विकास विभाग की दृष्टि से अगर आप विचार करेंगे तो 12-13 में यह बजट पचास हज़ार करोड़ रुपए का होता था। आज मोदी जी के नेतृत्व में जब ग्रामीण विकास मंत्रालय काम कर रहा है तो हमारा बजट एक लाख चौबीस हज़ार करोड़ का है। इसके माध्यम से ग्रामीण सड़कों का निर्माण, मनरेगा के माध्यम से रोजगार के अवसर, लाइवलीहुड के माध्यम से आजीविका, दीनदयाल उपाध्याय कौशल योजना के माध्यम से लोगों को स्किल उपलब्ध कराना और साथ ही साथ श्यामा प्रसाद मुखर्जी Rural अर्बन मिशन, ऐसे अनेक जो काम हैं उन पर आज सफलतापूर्वक काम चल रहा है।
योजनाएँ आपकी हैं। मैं इन योजनाओं पर एक एक करके आऊँगा तोमर साहब, लेकिन उससे पहले एक जो सबसे बड़ी चिंता रही और पिछली सरकारों में भी हमने देखा था और आप लोग जब विपक्ष में थे आपने खुद कहा था कि ग्रामीण भारत के लिए बजट की कमी महसूस नहीं होती है, लेकिन उसका खर्च होना और सही तरीके से, गुणवत्तापूर्ण तरीके से उसका इस्तेमाल होना, ये एक बड़ी चुनौती थी। पिछले चार वर्षों में इस दिशा में इस चुनौती से आप कितना निपट पाए हैं?
मैं समझता हूँ कि जब हम लोग सरकार में आए तो प्रधानमंत्री जी के सामने सबसे बड़ी चुनौती पारदर्शिता की थी, ईमानदार सरकार देने की थी, लोगों का हक लोगों को मिले यह सुनिश्चित करने की थी। ग्रामीण विकास मंत्रालय में अगर हम देखेंगे तो मनरेगा एक बड़ी योजना है। मनरेगा में बारह करोड़ छप्पन लाख लगभग जॉब कार्डधारी हैं, जिनमें से दस करोड़ को हमने आधार से जोड़ दिया है। छः करोड़ ऐसे जॉब कार्डधारी हैं जिनको जिनके अकाउंट को भी आधार से लिंक कर दिया गया है। और आज मनरेगा में 96 परसेंट भुगतान वो श्रमिक के अकाउंट में होता है। और इतना ही नहीं, पहले मनरेगा और भ्रष्टाचार दोनों एक दूसरे के पर्याय थे। अब हम लोगों ने एसेट क्रिएशन पर बल दिया है। मनरेगा के माध्यम से जल संरक्षण और कृषि, इस पर 68 प्रतिशत पैसा खर्च किया जाए, यह सुनिश्चित करने का काम किया है। एसेट का जियो टैगिंग करने का काम शुरू किया है। आज मनरेगा के द्वारा निर्मित जो संरचनाएँ हैं वो दो करोड़ चौबीस लाख चौबीस लाख संरचनाएँ जो हैं वो हमारी जियो टैग हो चुकी हैं। जियो टैग होने के कारण निश्चित रूप से भ्रष्टाचार पर काफ़ी नियंत्रण हुआ है। मनरेगा के माध्यम से बहत्तर हज़ार किलोमीटर सड़कें हम लोगों ने बनाई हैं। एक लाख छियालीस हज़ार हेक्टेयर लगभग सिंचाई क्षमता भी मनरेगा के माध्यम से निर्मित हुई है। और मैं समझता हूँ आज मनरेगा का देश हित में ठीक प्रकार का सदुपयोग मोदी जी की प्रेरणा से आज देश भर में हो रहा है और सफलतापूर्वक संपन्न हो रहा है।
मनरेगा को लेकर सर दो बातें कही जाती हैं कि जब इसका इसको जब इसका विकल्प दिया गया तो असल में ग्रामीण क्षेत्र में जो बेरोजगारी की समस्या थी उससे एक कुछ वक्त के लिए एक विकल्प के तौर पर था। लेकिन क्या कुछ जानकार ये कहते हैं कि मनरेगा अब उस बैसाखी की तरह है जो कि मजबूरी बनती जा रही है ग्रामीण भारत की। हम क्या उस दिशा को बदलने की तरफ कुछ प्रयास करते नजर आ रहे हैं या फिर हम इसे और कंटिन्यू करना चाहेंगे?
नहीं, मैं समझता हूँ कि यह सच है कि मनरेगा पर निर्भर हमेशा देश को नहीं रहना चाहिए और हमारी कोशिश है कि मनरेगा में जो काम करने मज़दूर आते हैं उन मज़दूरों को उनकी योग्यता के हिसाब से, क्षमता के हिसाब से हम कुशल बनाने की कोशिश करते हैं, उनका ट्रेनिंग कराते हैं जिससे उनकी आमदनी भी बढ़े और वो अन्यत्र भी रोज़गार प्राप्त कर सकें। जब कुछ नहीं है तो मनरेगा में रोज़गार तो उनके लिए है ही, लेकिन जब वो स्किल्ड होकर दूसरे स्थान पर काम करने जाएँगे तो निश्चित रूप से उनकी आर्थिक क्षमता भी बढ़ेगी और उनके परिवार में भी समृद्धि आएगी।
ग्रामीण भारत में एक और अहम चीज़ है कनेक्टिविटी को लेकर, जो दिक्कत दिखती थी। प्रधानमंत्री सड़क योजना के ज़रिए कहाँ तक वो खाका मजबूत हो पाया है, कहाँ तक हम उनको शहरों से जोड़ पाए हैं?
मैं समझता हूँ कि प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना यह एक तौर से बड़ी योजना है। वाजपेयी जी के समय यह योजना बनी थी। बीच में यूपीए की सरकार आ गई, इसलिए इस योजना को 2008 में पूरा होना चाहिए था, लेकिन यूपीए सरकार ने इसको तवज्जो नहीं दी। उसके कारण आज 2018 में हम बैठे हैं। लेकिन मुझे प्रसन्नता है कि प्रधानमंत्री जी ने तय किया है कि जो कोर नेटवर्क की एक लाख अठहत्तर हज़ार बसाहटें हैं, उनको 2019 तक हम पूरा डामरीकरण सड़क से जोड़ दें और उस पर काम चल रहा है। पिछले दिनों आपको ध्यान होगा कि 2014 से पहले ग्रामीण सड़कों का निर्माण छिहत्तर किलोमीटर प्रतिदिन की रफ्तार से होता था, आज 134 किलोमीटर प्रतिदिन की रफ्तार से हो रहा है। P M J J S Y second का भी काम हम लोगों ने बहुत अच्छे से आ, किया है और प्रधानमंत्री जी ने पिछले बजट में P M J S Y third phase भी अनाउंस किया है। इसके अंतर्गत हम एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर सड़क पूरे देश में बनाने वाले हैं। यह नया काम सने सने अभी प्रारंभ हो रहा है और जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों की विशेष रूप से चिंता नहीं की गई थी, लेकिन मुझे कहते हुए प्रसन्नता है कि ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए की लागत से पाँच हज़ार चार सौ ग्यारह किलोमीटर सड़क Naxalite क्षेत्र में भी बनाने का काम द्रुत गति से चल रहा है और हम लोगों ने सड़क की गुणवत्ता ठीक रहे और सड़क के मामले में किसी की भी शिकायत हो उसको पूरी तवज्जो दी जा सके और गुणवत्ता को सुनिश्चित किया जा सके, इसके लिए मेरी सड़क एक ऐप भी लॉन्च किया है।
शुरू करेंगे।
इसमें कोई भी व्यक्ति गाँव में चलते फिरते भी सड़क की गुणवत्ता को लेकर अगर उसको कोई चीज़ दिखाई देती है तो वो इस ऐप में शिकायत कर सकता है। सात दिन में हम उसको रिस्पॉन्ड करते हैं कि जिस सड़क की शिकायत उसने की है वो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क है अथवा किसी दूसरे मंत्रालय की है, और अगर वो प्रधानमंत्री सड़क होती है तो तत्काल उस शिकायत को हम राज्य को भेजते हैं और राज्य से कार्रवाई करने के लिए कहते हैं।
सड़कों को लेकर एक बात जो बार बार कही जाती है कि जब ग्रामीण भारत सड़कों से जुड़ रहा है, विकास होगा और साथ ही साथ वहाँ पर जो हुनर है उसको रोजगार मिलेगा, वो सड़कें पलायन का रास्ता ना बने। इसके लिए ग्रामीण भारत में क्या कुछ आप लोगों ने चार साल में किया है? क्योंकि हुनर को लेकर स्किल करने, हाट बाजार को डेवलप करने और कई क्लस्टर्स बनाने की भी कोशिशें हुई हैं।
यह बात सही है कि सड़क से व्यक्ति की गाँव में आर्थिक समृद्धता भी बढ़ती है और यह उद्देश्य ज़रूर पूरा होना चाहिए। और मुझे लगता है कि जिन जिन गाँव में सड़क पहुँच गई है, उन गाँव के जीवन स्तर में भी बदलाव आया है। जो दुर्गम क्षेत्र थे, जहाँ मास्टर पढ़ाने को नहीं जा पाता था, आज वहाँ मास्टर पढ़ाने को भी जा रहा है। जहाँ डॉक्टर नहीं जा पाता था, वहाँ डॉक्टर भी जा रहा है। जो कृषक गाँव में रहकर दूध का उत्पादन करते थे, चूँकि साधन नहीं था जाने आने का, इसलिए उनका दूध वहाँ औने पौने दाम पर बेचने के लिए वो मजबूर होते थे। लेकिन आज आदमी ठाठ से साइकिल या मोटरसाइकिल से अपने गाँव से सड़क मार्ग से दूध लेकर आता है और उसको शहरी क्षेत्र में अच्छा भाव मिलता है। गाँव में थोड़ी थोड़ी सब्जी उगाने वाले जो किसान हैं, वो लोग भी अपनी सब्जी का अच्छा दाम शहर में आकर ले लेते हैं। दूसरा सड़क का प्रमुख रूप से यह भी फ़ायदा हो रहा है कि सड़क होने की वजह से गाँव में रोज़गार के अवसर भी बढ़े। जैसे मैं उदाहरण देता हूँ कि पहले सड़क नहीं थी तो उस क्षेत्र में कोई रोज़गार का अवसर था तो वह भी खड़ा इसलिए नहीं होता था कि आवागमन का साधन नहीं था। लेकिन आज अगर किसी गाँव में माइंस है और आवागमन का साधन बन गया तो वो माइंस अगर खुल जाती है तो उस माइंस में बहुत सारे श्रमिकों को भी रोज़गार मिलता है, बहुत सारे बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार मिलता है, ट्रांसपोर्टेशन का भी काम बढ़ता है। तो सड़क तो एक तौर से आर्थिक समृद्धता को बढ़ाने की दिशा में ये मील का पत्थर साबित हुई है।
जी, ग्रामीण भारत में एक और बात होती है सामाजिक सहायता को लेकर, सोशल सेक्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी हम बात करते हैं बार बार, किस तरीके से, क्योंकि बहुत सारी स्कीम्स आप लोगों ने लॉन्च की पिछले चार वर्षों में, लेकिन पहले भी इस तरह की कुछ स्कीम्स हुआ करती थी और उसमें सबसे बड़ा एक मसला था Corruption को लेकर, फेक नाम, जाली नाम को लेकर, इसको कैसे दूर किया और कहाँ तक ये पहुँचा एजेंडा?
देखिए, सामाजिक सहायता की एक बड़ी योजना है जो जिस पर लोग निर्भर करते थे, वो थी पेंशन योजना। उस पेंशन योजना में भी काफ़ी फर्जी लोग हुआ करते थे, लेकिन अब चूँकि प्रधानमंत्री जी ने इस प्रकार की सारी योजनाएँ जिनमें हितग्राही को लाभ जाने वाला है, इसको डीबीटी के माध्यम से देने का निश्चय किया, तो उसके कारण जो फर्जी लोग थे उसमें से हट गए, उससे पैसे की भी बचत हुई और पात्र व्यक्ति तक वो पैसा पहुँच रहा है। एक समय था जब देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री कहा करते थे कि हम सौ रुपये भेजते हैं, गाँव में जाते जाते पंद्रह रुपये रह जाते हैं। लेकिन आज मैं ये कह सकता हूँ, मनरेगा का ही उदाहरण लें, मनरेगा में एक गरीब आदमी काम करता है और सुदूर ग्रामीण अंचल में काम करता है। मनरेगा में और एन में नाइन्टी सिक्स परसेंट अगर पेमेंट डीबीटी के माध्यम से अकाउंट से हो रहा है तो मैं समझता हूँ ये इस दिशा में एक बड़ी सफलता है। सोशल सेक्टर की और अन्य स्कीमें भी हैं जिनका लाभ भी ग्रामीण क्षेत्र में मिल रहा है। जैसे उदाहरण के लिए आज उज्ज्वला योजना के अंतर्गत रसोई गैस का विषय है, अगर गाँव में शौचालय बनाने का विषय है, ये भी एक तौर से सामाजिक काम ही है। जुड़े ज़रूर कुछ अधोसंरचना से हैं, कुछ आवश्यक मौलिक आवश्यकताओं से हैं, लेकिन कुल मिला के अभी तक ये होता था कि गाँव में सौ घर हैं तो सौ में से चार के यहाँ शौचालय होता था और शेष छियानवे के यहाँ शौचालय नहीं होता था। ये गैर बराबरी दिखाई देती थी। आज प्रधानमंत्री जी ने अभियान के माध्यम से सुनिश्चित किया है कि गाँव में सौ के सौ घर में शौचालय होना चाहिए, सभी घर में रसोई गैस का कनेक्शन होना चाहिए। ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को आठ करोड़ Gas Connection देने का सरकार का संकल्प है, जिसमें तीन करोड़ अस्सी लाख बहनों को हम गैस का कनेक्शन अभी तक दे चुके हैं। यह समझ इन सब योजनाओं के क्रियान्वयन से निश्चित रूप से आने वाले कल में गाँव के स्तर में बदलाव आना सुनिश्चित है।
तोमर जी, आखिरी बार जब आपसे मैंने बातचीत की थी तब एक सरकार का एजेंडा था जो आप कहते थे बहुत जल्द पूरा होगा कि देश में ग्रामीण भारत में कोई भी ऐसा परिवार ना हो जो कि पक्के घर में ना रहे, उसे एक, उसकी एक अपनी छत होनी चाहिए। आ, कई सारे हर्डल्स स्टेट को लेकर, उसके पंजीयन और पात्रता को लेकर, उस दिशा में जो टारगेट था, जो लक्ष्य था, उसमें कहाँ तक आगे बढ़े हैं हम?
आवास देश में गरीब आदमी की सबसे बड़ी आवश्यकता है। हर गरीब आदमी के मन में एक सपना होता है कि उसका भी एक घर होना चाहिए, पक्का होना चाहिए, सुरक्षित होना चाहिए। प्रधानमंत्री जी ने इस आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना का सृजन किया। आज इस आवास योजना में हम लोग एक लाख बीस हज़ार रुपया हितग्राही को नकद दे रहे हैं, मतलब उसके अकाउंट में प्रदान कर रहे हैं, और अठारह हज़ार रुपया मनरेगा से, बारह हज़ार रुपया स्वच्छता से, ऐसे लगभग एक परिवार को डेढ़ लाख रुपया प्रधानमंत्री आवास के अंतर्गत प्रदाय किया जा रहा है। यह आवास देश भर में सबको उपलब्ध होंगे 2022 तक, लेकिन 2019 तक हम लोगों ने लक्ष्य तय किया है कि एक करोड़ मकान बनाकर हम लोगों को देंगे। अभी तक 44 लाख मकानों का हम लोगों ने निर्माण कर लिया है और यह लगातार द्रुत गति से चल रहा है और मुझे लगता है एक करोड़ मार्च 19 तक हम बनाकर लोगों को उपलब्ध करा पाएंगे। यह आवास सर्व सुविधा युक्त है। इस आवास में कमरा भी है, बरामदा भी है, रसोई घर भी है, शौचालय भी है और इसी आवास योजना के हितग्राही को रसोई गैस का सिलेंडर भी प्रदान किया जाएगा। प्रधानमंत्री सौभाग्य योजना के अंतर्गत विद्युत का कनेक्शन भी प्रदाय किया जाएगा। इस आवास योजना का लाभ निश्चित रूप से गांव के अंतिम व्यक्ति को मिल रहा है और जो व्यक्ति मकान पूर्ण करके अपने गृह प्रवेश कर रहा है उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है।
क्योंकि पंचायती राज विभाग आपके पास है और सरकार की पूरी कोशिश है कि पंचायतों को ज़्यादा अधिकार दिए जाएं, स्वायत्तशासी बनाया जाए, फाइनेंस के उसके पास अपने रिसोर्स डेवलप किए जाएं और ज़रूरत के लिहाज से वो स्कीम्स तैयार करके केंद्र से या राज्य सरकारों से अनुदान लें या फिर सहायता लें। मजबूती के लिहाज से और इस सेक्टर में क्योंकि राज्य का एक बड़ी जिम्मेदारी है, उनका हिस्सा भी है, जो चुनौतियां थी वो कितनी कम हुई हैं और जो सफ़र है वो कितना आसान हुआ है।
लोकतंत्र में पंचायती राज संस्थाओं का महत्वपूर्ण स्थान है। मैं ये कहूँ तो अतिशयोक्ति नहीं होना चाहिए कि एक तौर से पंचायती राज संस्था लोकतंत्र की बुनियाद है और बुनियाद अगर कच्ची रहेगी तो इमारत बहुत अच्छी नहीं बन सकती। पहले भी पंचायती राज संस्थाओं में काम होता था, लेकिन उनकी जो आवश्यकता है उस आवश्यकता को कभी मैप नहीं किया गया और मैपिंग नहीं हुआ, इसके कारण जो पर्याप्तता उनको मिलनी चाहिए, जो स्वायत्तता उनको मिलनी चाहिए, वो भी उपलब्ध नहीं हुई। इसके कारण पंचायतें जितना परफॉर्म करना चाहिए थी वो नहीं कर पाई। लेकिन मुझे प्रसन्नता है कि जब मोदी जी ने प्रधानमंत्री पद संभाला तब से लगातार उनके ध्यान में यह बात रहती है। जब वो विकास की बात करते हैं, अधोसंरचना की बात करते हैं, ग्रोथ की बात करते हैं, तो एक तरफ वो मेक इन India की बात करते हैं, दूसरी तरफ पंचायती राज संस्थाओं की तरक्की और उनकी क्षमताएं बढ़ाने की बात करते हैं। और इसलिए तेरहवें वित्त आयोग तक पंचायतों को पाँच वर्ष में साठ हज़ार करोड़ रुपया प्रदान किया जाता था। हमारे देश में दो लाख अड़तालीस हज़ार ग्राम पंचायतें हैं, इनमें इकतीस लाख जनप्रतिनिधि चुनकर आते हैं, चौदह लाख छब्बीस हज़ार लगभग बहनें इनमें चुनकर आती हैं और ये सब द्रुत गति से काम करने के इच्छुक भी हैं। मोदी जी ने इस चीज़ को समझा, इसलिए फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की जब रिपोर्ट आई तो मोदी जी ने तय किया कि जो रिपोर्ट है उसको हूबहू हमें स्वीकार करना चाहिए और पंचायतों को आर्थिक रूप से संपन्न बनाना चाहिए। और इसलिए अब मोदी जी की इच्छा शक्ति के परिणाम स्वरूप ग्राम पंचायतों को पाँच वर्ष में दो लाख दो सौ बानवे करोड़ रुपया प्रदान किया जा रहा है। ये लगभग पहले से तिगुना है। आर्थिक रूप से वो समृद्ध हों, यह सुनिश्चित करने की कोशिश की गई है। पंचायतों में ये पंचायत के रूप में पंचायतें विकसित हों, इस बात का प्रयत्न किया गया है। पंचायतों के प्रतिनिधियों का प्रशिक्षण, पंचायतों के कर्मचारियों का प्रशिक्षण, इस दृष्टि से हम लोगों ने योजनाएँ बनाई हैं और उनको साधन देने का प्रयास किया है। और अभी 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस था, जिसमें मंडला में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस का कार्यक्रम आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री जी उस कार्यक्रम में मौजूद थे और प्रधानमंत्री जी ने स्वयं राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान इस योजना को वहाँ लॉन्च किया। इस योजना पर हम चार वर्षों में सात हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपया खर्च करेंगे और इस योजना के माध्यम से जहाँ पंचायत घर नहीं है वहाँ पंचायत घर बनाएँगे और पंचायत को सशक्त बनाने की दृष्टि से जो उपकरण इत्यादि की उनकी आवश्यकता है, पंचायत में पारदर्शिता लाने के लिए जो तकनीकी समर्थन की ज़रूरत है, वो सारा समर्थन इस राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के माध्यम से हम देंगे, जिससे पंचायतें अपनी जिम्मेवारी को ठीक प्रकार से निर्वहन कर सकें और गाँव के विकास में योगदान करने में सक्षम हो सकें।
गाँव के विकास के लिहाज से मोदी साहब ने 11 अक्टूबर 2014, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, सांसद आदर्श ग्राम की शुरुआत की थी और जो आंकड़े हैं 2017 18 दिसंबर तक 1241 गाँव गोद लिए गए थे। शायद उस वक्त ये ऐसा सोच रही होगी प्रधानमंत्री महोदय की कि सांसद जब गोद लेंगे एक आदर्श गाँव के तौर पर वो डेवलप होंगे और जिसको देखकर दूसरे गाँव भी उस दिशा में बढ़ेंगे। वाकई वो कल्पना कितनी हकीकत में उतर पाई है और किस तरह की दुश्वारियाँ रही हैं?
प्रधानमंत्री जी की कल्पना बहुत अच्छी थी और उन्होंने उस कल्पना को सांसदों के समक्ष रखा, क्योंकि प्रधानमंत्री जी की मान्यता थी कि एक व्यक्ति जो राजनीतिक क्षेत्र में काम करता है और जनता उसको सांसद के रूप में चुनकर भेजती है तो स्वाभाविक रूप से उसकी क्षमता भी बढ़ती है, उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी बढ़ती है। और जो लोग राजनीतिक क्षेत्र में काम करते हैं उनको अपने क्षेत्र में कोई ना कोई सांस्कृतिक, रचनात्मक, विकासात्मक प्रकल्प अपने हाथ में लेना चाहिए, जिससे कि वो प्रकल्प भी पूरा होता है और जनप्रतिनिधि की जो रचनात्मकता है वो भी लोगों के सामने आती है। तो मुझे प्रसन्नता है कि बड़ी मात्रा में सांसदों ने गाँव को गोद लिया, लगभग 1300 के आसपास गाँव गोद लिए गए होंगे और उनमें सरकारी योजनाओं के माध्यम से भी आमूलचूल परिवर्तन आया है और उनको हम लोगों ने स्वच्छता की दृष्टि से भी सैचुरेटेड करने की कोशिश की है। बाकी केंद्र सरकार की जो योजना है, राज्य सरकार की योजनाएँ, और सांसद ने अपने संपर्क और संबंध के आधार पर भी कई काम उन क्षेत्रों में किए।
एक विभाग और है खनन, जिसको लेकर पहले सरकारों को लेकर Corruption के आरोप लगते रहे थे। आपके पास मंत्रालय है, चुनौती बड़ी रही है। इस खनन विभाग को लेकर सब कुछ सकुशल दिखता है, आलोचनाओं से बचे हुए हैं आप?
देखिए, देश में कृषि के बाद सबसे अधिक लोगों को रोजगार से जोड़ने वाला क्षेत्र खनन का है। देश में खनन ठीक प्रकार से चले, यह सरकार की जिम्मेवारी है। लेकिन खनिज के आवंटन में जो प्रक्रियात्मक त्रुटियाँ होती थीं, उसके कारण यह क्षेत्र बदनामी का कारण बना। लेकिन मुझे प्रसन्नता है कि जब मैं शुरुआत में मोदी जी की सरकार में मंत्री के रूप में काम संभाला तो पहले शुरुआत के दौर में ही खनन मंत्रालय मेरे पास था और उस समय मोदी जी ने कहा था कि खनन आवंटन के क्षेत्र में संपूर्ण पारदर्शिता स्थापित हो, ये हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। इसलिए हम लोगों ने एमएमडीआर एक्ट को अमेंड करने का तय किया और मुझे प्रसन्नता है कि उस समय सभी ने मिलकर एमएमडीआर एक्ट को संशोधन को पारित किया। आज की परिस्थिति में कोई को भी विवेकाधिकार खनन आवंटन के मामले में नहीं है, चाहे वो केंद्र हो चाहे राज्य हो। हमारे जितने भी माइंस हैं वो सब ऑक्शन के द्वारा ही आवंटित होती हैं और इसका बड़ा फ़ायदा हुआ एमएमडीआर एक्ट संशोधन का। एक तो आवंटन की प्रक्रिया ऑक्शन के द्वारा तय की गई और मुझे कहते हुए प्रसन्नता है कि अभी कुल 36 ब्लॉक आवंटित हुए हैं ऑक्शन के द्वारा। इन 36 ब्लॉकों में एक लाख ग्यारह हज़ार करोड़ रुपया अतिरिक्त राजस्व राज्य सरकारों को मिलेगा। ये ऑक्शन की प्रक्रिया के माध्यम से ही सुनिश्चित हुआ है। अगर ऑक्शन नहीं होता तो राज्य सरकारें एक लाख ग्यारह हज़ार करोड़ रुपया प्राप्त करने से वंचित रहती, सामान्य रॉयल्टी मिलती। दूसरा, खनिज खनिज के क्षेत्र में एक और विसंगति लंबे समय से थी कि जहाँ मिनरल है वहीं सबसे ज़्यादा गरीबी है, वहीं हमारे वनवासी बंधु भी बड़ी मात्रा में निवास करते हैं और जब खनन होता है तो उनके शरीर पर भी और उनके क्षेत्र पर भी वहाँ के पेड़ पौधों पर भी, सब पर खनन का एक दुष्प्रभाव होता है। इस दुष्प्रभाव को शून्य किया जा सके और व्यक्ति को इस दुष्प्रभाव से बचाया जा सके, इसके लिए हम लोगों ने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन का प्रावधान एक्ट में किया। उसके माध्यम से प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना ये देश भर में आज चल रही है। मुझे कहते हुए प्रसन्नता है कि इस योजना के अंतर्गत जिलों जिलों में जो मिनरल वाले ज़िले हैं, उन ज़िलों में अठारह हज़ार करोड़ रुपया इकट्ठा हुआ है और ये पैसा उस क्षेत्र या उस व्यक्ति के कल्याण और विकास पर खर्च हो रहा है जो mining से प्रभावित होता है। ठीक इसी प्रकार से हम लोगों ने एक्सप्लोरेशन बढ़ाने की दृष्टि से भी नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट बनाया। उस ट्रस्ट में भी एक्ट के माध्यम से पैसा आता रहता है राज्य सरकारों के माध्यम से, और हम लोग एम और बाकी सब लोगों को एक्सप्लोरेशन का काम बढ़ाया जाए इस दिशा में काम करते रहते हैं। खनन के क्षेत्र में जो काम करने वाले लोग हैं वो खनिज नियमों का पालन सुनिश्चित कर सकें और उनमें इस बात की प्रतिस्पर्धा खड़ी हो सके, जिससे वो पर्यावरणीय नियमों का भी पालन कर रहे हैं, खनिज के नियमों का भी पालन कर रहे हैं, आसपास के क्षेत्र में जो खन खनन से नुकसान होता है वो न हो इस बात की भी चिंता कर रहे हैं, पूरी ईमानदारी बरत रहे हैं। इसको भी एक प्रतिस्पर्धा के रूप में देश भर में हम लोगों ने लागू किया। स्टार रेटिंग का मामला, five one star, two star, three star, four star, five star rating, ऐसी फिफ्टी सेवन माइंस हम साल भर में चयन करते हैं और उनको पुरस्कृत करने का काम करते हैं, जिससे ये पुरस्कार उन्हें मिले और फाइव स्टार रेटिंग उनको प्राप्त हो, इसलिए वह अपनी माइंस में सभी प्रकार के नियमों का पालन हो, ये सुनिश्चित करने का प्रयास करते हैं।
मानक पूरे करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तोमर साहब, आपने वक्त दिया और पिछले चार साल के कामकाज को लेकर हमसे बातचीत की। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
चलिए, बहुत धन्यवाद।
तो फिलहाल आज इस खास कार्यक्रम में इतना ही। नमस्कार।